नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Walt Whitman को। Walt Whitman जो हैं दोस्तों, ये एक अमेरिकन पोएट हैं। इस वीडियो में हम इनकी Biography और इनके वर्क्स को दोस्तों डिस्कस करेंगे। दोस्तों वीडियो के अंत में मैं कुछ ऐसे पॉइंट आपको बताऊंगा जो एग्जाम में आने के चांसेस उनके बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसे पॉइंट्स मैं आपको ज़रूर बताऊंगा वीडियो के लास्ट में, तो वीडियो के अंत तक दोस्तों बने रहें। शुरू करते हैं दोस्तों आज की हमारी वीडियो को। दोस्तों सबसे पहले इनकी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो जान लेते हैं, जैसे कि इनका बर्थ कहाँ हुआ था, इनके माता पिता का क्या नाम है, इनकी वाइफ का क्या नाम है, ये सब जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, इनका जो नाम है वैसे तो हम Walt Whitman के नाम से इन्हें जानते हैं, लेकिन जो जन्म से इनका नाम था वो था दोस्तों Walter Whitman. अब ये वोल्ट कहाँ से आया मैं आपको जब वीडियो में आगे बढ़ूंगा तो मैं आपको ये बताता हुआ चलूंगा, लेकिन स्टार्टिंग में इनका नाम जो था वो था Walter Whitman और इनका जन्म हुआ है दोस्तों मई थर्टी फर्स्ट एटीन नाइन्टी को, यानी कि 31 मई 1819 को इनका बर्थ हुआ है। अब आप कहोगे सर डेट जो है वो पहले लिखी आती है, तो दोस्तों ये अमेरिकन पोएट हैं। अमेरिकन फॉर्मेट को अगर आप देखोगे तो उसमें जो है मंथ जो है वो पहले ही लिखा होता है और उसके बाद डेट लिखी जाती है, ठीक है। तो ये जो फॉर्मेट है ये अमेरिकन फॉर्मेट में फॉर्मेट है। In the village of West Hills on Long Island New York US, इनका जन्म जो हुआ था दोस्तों यूएस में हुआ था। मैंने आपको बताया है कि ये एक अमेरिकन पोएट हैं। बात करते हैं इनके पेरेंट्स की, जो दोस्तों इनके फादर का नाम जो था वो Walter Whitman है। अब दोस्तों इनके नाम के बाद ही जब यूएस या हम यूके की बात करते हैं तो उसमें पिताजी और बेटे का नाम दोस्तों सेम हो सकता है, बस वो अपने नाम के पीछे दोस्तों सीनियर और जूनियर लगा लेते हैं। मतलब जो इनके पिताजी थे ये कौन थे दोस्तों, सीनियर थे, और जो हमारे पोएट हैं वो क्या थे, जूनियर थे। लेकिन फिर भी इन्होंने इसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए आगे कुछ बदलाव किए थे। इनकी मदर का बात करूं तो मैं दोस्तों इनकी मदर का नाम है लोइसा Whitman, ये इनकी मदर का नाम है। इनका जो लव अफेयर रहा था दोस्तों वो एन गिलक्रिस्ट नाम की लड़की के साथ रहा था। अगर मैं इनके स्पाउस की बात करूं तो दोस्तों इन्होंने अपनी लाइफ में कभी भी शादी नहीं की थी। दोस्तों इससे पहली वीडियो मैंने किस पोएट पर बनाई थी, वो बनाई थी Charles Lamb पर।
ठीक है, लैम ने भी कभी शादी नहीं की थी, इनका भी लव अफेयर रहा था। सेम जो कंडीशन थी वो थी दोस्तों कीट्स के साथ भी थी। कीट्स ने भी उस कीट्स का तो दो दो लड़कियों के साथ लव अफेयर रहा, लेकिन ये कभी भी शादी नहीं कर पाए। तो ये तीसरे राइटर ऐसे हैं जो कि PGT के लिए महत्वपूर्ण हैं, जो बैचलर रहे थे अपनी तमाम लाइफ, ये शादी नहीं कर पाए थे। तो जो Walt Whitman है उन्होंने भी शादी नहीं की थी। अगर मैं इनके ऑक्यूपेशन की बात करूं या फिर ये किस सेंचुरी से बिलोंग करते थे, दोस्तों ये चीज़ जाननी बहुत ज़रूरी है कि कोई भी राइटर किस सेंचुरी से बिलोंग करता है ये हमें पता होना चाहिए। ये नाइनटीन्थ सेंचुरी से बिलोंग करते थे, अमेरिकन पोएट थे, एसेइस्ट थे एंड जर्नलिस्ट थे। इनकी डेथ की बात करूं तो दोस्तों ये बहत्तर साल की उम्र में मार्च 26, 1892 को इनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, तो बहत्तर साल के थे जब इनकी डेथ हुई थी। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे इस वीडियो में, अब जानते हैं इनकी सारी चीजें ईयर बाय ईयर की क्या-क्या चीजें हुई इनकी लाइफ में, और आपको Biography पूरी बहुत ही अच्छी तरह से दोस्तों समझ में आ जाएगी। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों Walter Whitman सीनियर। देखिए जहां मैंने यहां पर सीनियर लगाया है इससे पता चलता है कि इनके पिताजी की ये बात हो रही है। Was an English man while his mother was a Dutch. ठीक है, मतलब कि Walt Whitman के जो पिताजी थे वो क्या थे दोस्तों, एक अंग्रेज थे, इंग्लिश मैन थे, लेकिन इनकी मदर जो थी डच थी। अब डच कौन कहते हैं? डच जो है इंग्लिश पीपल जो है वो किसको कहते हैं? जो लोग नीदरलैंड से या फिर जर्मनी से बिलोंग करते हैं उनको डच कहते हैं। तो इनकी मदर जो थी वो डच थी एक, राइट। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। He was second of nine children. इनके पेरेंट्स के क्या थे दोस्तों, कितने बच्चे थे? वो नाइन चिल्ड्रन थे, उनमें से ये सेकंड थे। अब बात करते हैं दोस्तों Walter Whitman ने, जो उनके पिताजी थे Walter Whitman सीनियर, अपने सात बच्चों के, सात लड़कों के नाम जो में से दोस्तों तीन नाम ऐसे थे जो उन्होंने लीडर्स के नाम पर रखे थे। कौन दोस्तों? Andrew Jackson, George Washington and Thomas Jefferson. ये तीनों नाम जो हैं अमेरिका के पॉलिटिशियंस के हैं, लीडर्स के हैं। उनके नाम के पीछे ही इन्होंने अपने तीन बच्चों के नाम रखे थे। और जो Walt Whitman है उनका अपने नाम पर रखा था Walter Whitman. He was immediately nickname. जो हमारे राइटर हैं दोस्तों Walt Whitman, इनका नाम पहले क्या था? Walter Whitman था दोस्तों। ठीक है, इन्हें बाद में जब ये हुए तो इनका नाम दोस्तों वाल्टर Walt Whitman कर दिया गया। मतलब कि ये क्यों कर दिया गया फिर ऐसा? ताकि ये अपने और अपने बेटे के नाम में थोड़ा सा अंतर ला सके। ठीक है, इसके बाद दोस्तों करीब जब इनका जन्म हुआ था, कब? 1819 में इनका जन्म हुआ था। 1822 में दोस्तों ये अपने जहां पर इनका जन्म हुआ था उस जगह को छोड़कर ब्रोकलिन नाम की जगह पर मूव हो गए थे, राइट। ये जगह भी यूएस में है, एक स्मॉल टाउन है। At the age of 11 he concluded formal schooling. मात्र 11 साल की उम्र में दोस्तों जो Walt Whitman हैं उन्होंने अपनी पढ़ाई को एक तरह से फिनिश कर दिया था। Whitman begin working at the age of 11। जब ये 11 साल के थे इन्होंने अपनी पढ़ाई को क्या कर दिया दोस्तों, फिनिश कर दिया था। उसके बाद इन्होंने क्या काम करना स्टार्ट किया, वर्क करना स्टार्ट कर दिया था मात्र 11 साल की उम्र में ही। इन्होंने कहाँ काम कहाँ कहाँ काम किया दोस्तों, लॉ ऑफिस में, डॉक्टर्स के ऑफिस में काम किया था। इसके बाद ये ट्रेनिंग लेने लगे किस चीज की दोस्तों, ये प्रेस प्रिंटिंग के टाइप के जहां पर न्यूज़पेपर छपते हैं वहां पर जाकर ये अपनी नॉलेज को बढ़ाने लगे और उसी चीज में अपनी ट्रेनिंग को करने लगे। 1831 या फिर 32 में दोस्तों ऐसा हुआ था कि इन्होंने फर्स्ट टाइम न्यूज़पेपर के लिए किसी के लिए काम किया था। वो कौन सा न्यूज़पेपर था, लॉन्ग आई, आइलैंड पैट्रियोट। इस न्यूज़पेपर के लिए इन्होंने काम किया था। कब दोस्तों, 1832 में, राइट। अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे। 1833 में इनकी फैमिली जो मूव हो गई थी कहां पर, ब्रुकलिन में, उसको छोड़कर दोस्तों ये वहां पर वापस आ गए। कहां पर, जहां से ये गए थे, कहां से, लॉन्ग आइलैंड में ये वापस आ गए। लेकिन तब दोस्तों Walt Whitman मात्र 14 साल के थे। 14 साल के Walt Whitman को खाने कमाने के लिए इनकी फैमिली वहीं पर छोड़कर आ गई और बाकी के लोग सब वापस आ गए थे। अब बात करते हैं दोस्तों 1836 की। 1836 में ये वापस दोस्तों अपनी फैमिली के पास आ गए और स्कूल टीचर की जॉब करने लगे। मतलब कि 1836 में ये न्यूज़पेपर वाली जॉब छोड़कर आ गए। क्यों आ गए, ऐसी क्या बात हो गई? इन्होंने न्यूज़पेपर वाली जो जॉब ज्वाइन की थी दोस्तों, उस प्रेस के अंदर, उस प्रिंटिंग प्रेस के अंदर वहां पर जो सारी चीजें थी वो जल गई थी, आग लग गई थी पूरी तरह से, वो डिस्ट्रॉय हो गई थी। तो इन्हें दोस्तों 1836 में वो जॉब जो है छोड़नी पड़ी और ये अपनी फैमिली के पास वापस आ गए। और वापस आकर ये क्या करने लगे दोस्तों, स्कूल में टीचर बन गए, वहां पढ़ाने लगे। लेकिन टीचिंग का काम जो है इन्हें अच्छा नहीं लगता था, इनके पास कोई भी काम नहीं था, इसलिए ये मजबूरी में उस काम को कर रहे थे। उसके बाद जल्दी ही दोस्तों इन्होंने क्या किया, और दूसरा एक वहां से जॉब छोड़ने के बाद एक टीचिंग में ही दूसरा अटेम्प्ट किया, लेकिन वो भी इनका सेशन जो है दूसरा अटेम्प्ट में भी बहुत ही छोटा रहा। इन्होंने विंटर में मतलब सर्दियों के दिन में 1840 में वो जॉब स्टार्ट करी और स्प्रिंग सीजन में दोस्तों 1841 में वो जॉब छोड़ दी। कौन सी जॉब, टीचर की जॉब, क्योंकि ये टीचिंग में दोस्तों इंटरेस्ट रखते ही नहीं थे। 1841 में अगर मैं बात करूं दोस्तों, ये न्यूयॉर्क चले गए, वहां पर जाकर ये फ्रीलांस राइटर बन गए। कब दोस्तों, अगर क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह का आता है कि Walt Whitman कब फ्रीलांसर राइटर बने थे, तो आपको देना है दोस्तों 1841। अब मैं आपको ये बता देता हूं फ्रीलांस राइटर होता क्या है। फ्रीलांस राइटर वो होता है दोस्तों, मान लीजिए आपने कोई वर्क लिखा, ठीक है, और आप किसी भी पब्लिकेशन से जुड़े हुए अभी नहीं हो, मतलब आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो और किसी भी पब्लिकेशन में अपने वर्क को जो है पब्लिश करा सकते हो, ठीक है, तो उसे फ्रीलांस राइटर कहते हैं। इस तरह के वर्क Walt Whitman ने 1841 में करने स्टार्ट किए थे। दोस्तों Walt Whitman की एक पहली पोएम आई थी मार्च 1850 में, ठीक है। ये जो पोएम है दोस्तों फ्री वर्स में लिखी गई है, जिसका नाम है दोस्तों ब्लड मनी। यदि क्वेश्चन इस तरह से आता है कि name the first published poem of Walt Whitman, तो आपको ब्लड मनी इसका आंसर देना है। और जो आई थी दोस्तों कब, 1850 में आई थी, ठीक है। ये लिखी गई है फ्री वर्स में। फ्री वर्स में लिखा जाने का मतलब है ना तो इसमें राइमिंग स्कीम फॉलो हुई है और ना ही कोई मीटर फॉलो हुआ है। ये चीजें मैंने आपको फ्री वर्स वाली बहुत अच्छी तरह से समझा रखी हैं। मैं आपको इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे। देखिए दोस्तों 1855 में इनका जो एक वर्क है जिसका नाम है Leaves of Grass, ये जो है वर्क का एक नाम है। ये क्या है, इनके द्वारा Walt Whitman के द्वारा लिखा गया एक एपिक है, ठीक है। Walt Whitman कौन है दोस्तों, अमेरिकन राइटर हैं। इन्होंने एक एपिक लिखा था जिसका नाम क्या है दोस्तों, इसको आप अंडरलाइन कर लीजिएगा, जिसका नाम है Leaves of Grass. इसको इन्होंने लिखा था दोस्तों 9 एडिशन में, ठीक, कितने एडिशन में लिखा था, 9 एडिशन में इसको लिखा था। फोर्थ जुलाई 1855, मतलब कि 4 जुलाई 1855 में दोस्तों इसका पहला एडिशन आया था। और एक बात याद रखना, जैसे कि हम इंडिया में 15 अगस्त मनाते हैं अपना स्वतंत्रता दिवस, यूएस में दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट्स में दोस्तों 4 जुलाई को उनका 15 अगस्त के जैसे ही स्वतंत्रता दिवस जो मनाया जाता है यूएस में, वो 4 जुलाई को बनाया जाता है। ये जो वर्क आया था Leaves of Grass दोस्तों, वो 4 जुलाई को आया था 1855 में, मतलब इनके इंडिपेंडेंस डे के दिन आया था।
उसके तकरीबन पाँच सात दिन बाद ही इनके जो है फादर Walt Whitman के जो फादर हैं Walter Whitman, उनकी दोस्तों डेथ हो गई थी, राइट। कब हुई थी? 11 जुलाई 1855 में। ये यहाँ पर दोस्तों वोल्टर है, इसे आप करेक्ट कर लेना। 12 अप्रैल को, 12 अप्रैल 1861 में दोस्तों एक सिविल वार हुआ था। तो इनकी जो एज है दोस्तों, एज ऑफ सिविल वार भी कही जाती है, किसकी? Walt Whitman की। तो इन्होंने दोस्तों मिलिट्री को हेल्प करने के लिए इन्होंने एक नर्स का रोल भी निभाया था। अब बात करते हैं दोस्तों 1861 की। 1861 में दोस्तों गलती से एक न्यूज़पेपर में ऐसा रिपोर्ट किया गया था कि जो राइटर हैं Leaves of Grass के, मतलब कि Walt Whitman, वो मर गए हैं। किस चीज में? रेल रोड एक्सीडेंट में उनकी डेथ हो गई है। लेकिन उसी साल दोस्तों डेमोक्रेटिव विस्टास इनका वर्क आया, Passage to india आया और रिसाइटेड आया। इस वर्क के बाद लोगों को पता चल गया कि Leaves of Grass के जो राइटर हैं वो उनकी डेथ नहीं हुई है, वो अभी जीवित हैं। तो ये गलती दोस्तों न्यूज़पेपर वालों से हो गई थी। इसके बाद इनके बैक टू बैक वर्क आए 1871 में ही, जिसके बाद ये पता चला कि Walt Whitman अभी जिंदा हैं, उनकी डेथ नहीं हुई है। Walt Whitman की डेथ हुई थी दोस्तों मार्च 26 1892 में। अब बात करते हैं दोस्तों इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स की। देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो इनका पोएम था मैं बता चुका हूं, उसका नाम है ब्लड मनी, जो आई थी दोस्तों 1850 में। ठीक है, 1850 में ब्लड मनी आई थी, जो इनकी फर्स्ट पब्लिश्ड पोएम है। ठीक, अब बात करते हैं दोस्तों फ्रैंकलिन इवेंट्स की। ये इनके द्वारा लिखा गया नोवेल है दोस्तों। इसका जो ये है अनदर टाइटल है, लेकिन ये Walt Whitman के द्वारा लिखा गया क्या है यहाँ पर आप देख लें, ये एक नोवेल है और इसको Walt Whitman ने पब्लिश कराया था 1842 में, 1842 में इसको पब्लिश कराया था। तो यदि क्वेश्चन ऐसा आया तो आपको आंसर देने में बड़ी आसानी होगी कि इनके द्वारा जो पहली लिखी हुई पोएम है वो 1850 में आई थी, ठीक है, जिसका नाम था ब्लड मनी। और 1842 में इनके द्वारा लिखा गया पहला नोवेल आया था जिसका नाम है फ्रैंकलिन इवेंट्स। आई होप ये चीजें आपको दोस्तों क्लियर हैं। बढ़ते हैं आगे। ये चीजें देखिए, ब्लड मनी मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। ब्लड मनी जो है एक पोयम है जो मार्च 1850 में आई है। ये पोयम दोस्तों फ्री वर्स में लिखी गई है, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। Walt Whitman को father of Free verse भी कहा जाता है। ये चीजें भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं जब मैंने आपको फादर एंड फाउंडर्स वाली सीरीज को कवर कराया था।
अब बात करते हैं दोस्तों Leaves of Grass की, जिसकी वजह से Walt Whitman जाने जाते हैं। Leaves of Grass जो है ये एक इनका एपिक है एक तरह से, मतलब इसमें पोएट्री कलेक्शन है। ये नाइन एडिशंस में दोस्तों आया था। पहले ही एडिशन में कितनी जो पोएम थी इसके अंदर ट्वेल्व पोएम थी पहले एडिशन के अंदर। इस वर्क को दोस्तों Walt Whitman के द बाइबल ऑफ डेमोक्रेसी भी कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? The Bible of democracy. ये कब आया था दोस्तों? यूएस के इंडिपेंडेंस डे के दिन दोस्तों ये आया था, चार जुलाई अठारह सौ पचपन में इसका जो है पहला वॉल्यूम आया था, पहला एडिशन आया था, जिसके अंदर बारह पोएम्स थी। इसको भी इन्होंने फ्री वर्स में लिखा है। I hope ये सारी चीजें अभी तक दोस्तों क्लियर हैं। इसके अलावा दोस्तों इनका एक और पोएम है जिसका नाम है Song of myself. ये भी Walt Whitman के द्वारा लिखी गई पोएम है और इसको Leaves of Grass एडिशन जो है इनके उसमें मतलब एपिक जो है उसके अंदर जो है इंक्लूड किया गया है। अब बात करते हैं दोस्तों O Captain My Captain की। इसे पोएम को आपने ट्वेल्थ में ही पढ़ा होगा। ये बहुत ही फेमस पोएम है दोस्तों, Walt Whitman के द्वारा लिखी गई। ठीक है, इसके अंदर दो इन्होंने इस्तेमाल किया है एक्सटेंडेड मेटाफर का दोस्तों इस्तेमाल किया गया है। इसको Walt Whitman ने लिखा है। कब लिखा है दोस्तों? अठारह सौ पैंसठ में लिखा है, अठारह सौ पैंसठ में इसको लिखा है। और ये किसकी डेथ के बाद लिखी गई थी दोस्तों? ये यूएस के प्रेसिडेंट थे दोस्तों, कौन, जिनका नाम था अब्राहम लिंकन, उनकी डेथ के बाद लिखी गई थी। अब्राहम लिंकन जो थे दोस्तों यूएस के सोलहवें यानी कि सिक्सटींथ प्रेसिडेंट थे जो यूएस को सर्व कर रहे थे। ये O Captain My Captain एक एलिजी है जिसको Walt Whitman ने 1865 में लिखा था। किसकी डेथ के बाद दोस्तों? यूएस के सोलहवें प्रेसिडेंट की डेथ के बाद इसे लिखा था, O Captain My Captain. इसके अंदर जो शिप है दोस्तों वो शिप जो है किसे और रिप्रेजेंट करता है? पूरे के पूरे अमेरिका को रिप्रेजेंट करता है। अठारह सौ इकहत्तर में दोस्तों एक वर्क आया था जिसका नाम है डेमोक्रेटिक विस्टास। ये वर्क Walt Whitman ने दोस्तों कब लिखा था? जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक बार मिस्टेकनली इस तरह से रिपोर्ट किया गया था कि जो Walt Whitman है वो एक रोल रेल रोड एक्सीडेंट में मारे गए हैं। उसके बाद इन्होंने डेमोक्रेटिक विस्टास वर्क को लिखा, जिसके बाद लोगों को ये पता चला कि ये अभी मरे नहीं हैं, इनकी डेथ नहीं हुई है, ये जिंदा हैं। ठीक है, तो उसके बाद उन्हें माफी मांगनी पड़ी थी Walt Whitman से। Passage to India, Passage to India एक बहुत ही कंफ्यूजिंग वर्क है दोस्तों, इसको मैं अभी आपको क्लियर कर देता हूं। जो मैं बताने जा रहा हूं आप उसे ध्यान से सुन ले।
जो Walt Whitman के द्वारा लिखा गया है Passage to india, ये एक लॉन्ग पोयम है। क्या है? एक लॉन्ग पोयम है। किसने लिखी है? Walt Whitman ने लिखी है। लेकिन Passage to india एक नॉवेल भी है जिसे लिखा है दोस्तों ई एम फोस्टर ने। ये चीज याद रखना, जो नोवेल है वो ई एम फोस्टर ने लिखा है और Passage to india poem किसने लिखी है? Walt Whitman ने लिखी है। बात करते हैं दोस्तों उन पॉइंट्स की, जो पॉइंट्स मैं आपको कह रहा था कि मैं वीडियो के अंत में आपको बताऊंगा। अब समय आ गया है वो चीजें, वो पॉइंट्स आपको बताने के लिए। इन पॉइंट्स को आप ध्यान से सुनना है क्योंकि ये जो पॉइंट्स हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। इन पॉइंट्स को आप चाहें तो नोट कर सकते हैं या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सबसे पहला है दोस्तों, जो Walt Whitman है वो father of Free verse कहे जाते हैं। फ्री वर्स होता क्या है, मैंने आपको बताया है दोस्तों। फ्री वर्स वो होता है जिस वर्क के अंदर ना तो मीटर का इस्तेमाल किया जाए और ना ही राइमिंग का इस्तेमाल किया जाए, उसे हम फ्री वर्स में लिखा गया वर्क कहते हैं। दूसरा है दोस्तों, इन्हें जो अगर क्वेश्चन ऐसा आता है कि who is known as the bard of democracy, तो आपको अगेन Walt Whitman इसका आंसर देना है। क्यों देना है दोस्तों? The bard of democracy इन्हें इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनका जो एपिक वर्क है दोस्तों Leaves of Grass, वो द बाइबल ऑफ डेमोक्रेसी लिखा जाता है। और बार्ड का मतलब अपने आप में क्या होता है, मैंने आपको शेक्सपियर पढ़ाते समय बताया था, बार्ड होता है दोस्तों पोएट। तो ये बार्ड ऑफ डेमोक्रेसी इसलिए कहे जाते हैं। कौन कहे जाते हैं? Walt Whitman. इन्हें दोस्तों रिप्रेजेंटेटिव पोएट ऑफ अमेरिका भी कहा जाता है। ठीक है, who is representative poet of America? Walt Whitman. The age of Walt Whitman is generally known as the age of civil war. Walt Whitman की जो एज है दोस्तों वो क्या कही जाती है? The age of civil war कही जाती है। लीव, Leaves of Grass जो है दोस्तों, इनकी जो बुक है वो किस तरह की है? डेमोक्रेसी पे लिखी गई एक बुक है। इसे बाइबल ऑफ डेमोक्रेसी भी कहा जाता है। इसके कितने एडिशन थे दोस्तों? 9 एडिशन थे। पहले एडिशन के अंदर कितनी पोएम्स थी दोस्तों? 12 पोएम्स थी पहले एडिशन के अंदर। ठीक है, अंदर इसको इन्होंने अपनी लाइफ में throughout his life he revised it multiple times. ठीक है, लास्ट टाइम इन्होंने इसे रिवाइज किया था अपनी डेथ से कुछ दिनों पहले ही, इसका 9th addition जब आया था। तो टोटल एडिशन इसके कितने आए थे? 9 एडिशंस आए थे। अब मैं आपको पहले ही बता चुका हूं दोस्तों, O Captain My Captain जो है वो क्या है दोस्तों, इसका जोनर एक एलिजी है जिसको लिखा गया था अब्राहम लिंकन की डेथ के बाद। ठीक है, ये किसने लिखी थी? Walt Whitman ने दोस्तों लिखी थी। अब O Captain My Captain जो है दोस्तों, उसमें जो शिप है वो पूरे के पूरे अमेरिका को दोस्तों रिप्रेजेंट करता है। शिप स्टैंड फॉर अमेरिका। ठीक, Whitman said I am the poet of the body and I am the poet of the soul. अगर ये स्टेटमेंट आता है यहां से लेके यहां तक का कि I am the poet of the body and I am the poet of the soul जो है वो किसने लिखा है, तो आपको आंसर करना है Walt Whitman. Passage to India जो है Walt Whitman के द्वारा लिखी गई एक पोएम है और नोवेल जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है, ई एम फोस्टर के द्वारा लिखा गया है। तो दोस्तों पहले आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये पॉइंट्स हैं आपको याद रखने हैं, इनको पेपर देने से पहले आपको बार-बार रिवाइज करना है। I hope ये आपको चीजें समझ में आई होंगी। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।